हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज ये जो छोटा सा डॉग आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, तो इसके बारे में मैं आपको पूरा बताऊंगा कि क्या इसको प्रॉब्लम है और किस तरह से हमने इस डॉग का ट्रीटमेंट किया, किस तरह से हमने इसका इलाज किया और क्या फिर ये ठीक हो पाया या नहीं। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा एक एक करके इसके बारे में हर एक जानकारी दूंगा, तो आप इस वीडियो पर पूरा लास्ट तक बने रहिए। और इसी तरह के प्रैक्टिकली इलाज देखने के लिए आप हमारे Veterinary Classes YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को। सो गाइज़, ये जो डॉग है ये एक स्ट्रीट डॉग है, यानी कि इसने इसको अडॉप्ट नहीं किया है, ये स्ट्रीट डॉग है। और इसको जो प्रॉब्लम हुई है, किसी बाइक वाले ने या किसी कार वाले ने इसको, जहाँ तक मुझे सूचना मिली है, तो किसी ने इसके जो पैर में है हल्की सी इसको टक्कर मारी थी, जिसकी वजह से इसकी टांग में चोट आ गई है। चोट आने की वजह से वहाँ पे क्या हुआ है कि वहाँ पे स्वेलिंग आ गई है, ठीक है, जैसे आप देख रहे हैं। तो काफ़ी ज़्यादा जो है इसके फोर लिम्ब में जो है स्वेलिंग आ गई है, जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, तो ये इसमें स्वेलिंग आ गई है। तो अब प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब इसको खाने के लिए दे रहे हैं, खाना पीना बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन चलने फिरने में इसको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। ये अच्छी तरह से चलने फिरने में दिक्कत कर रहा है, लंगड़ा कर चलता है और एक ही जगह पर ये बहुत लंबे टाइम तक बैठा रहता है। और छोटा सा है, दो से ढाई मंथ का ये है। और आपको पता है गाइस कि स्ट्रीट डॉग की ऐसी दशा होती है, टक्कर मार के डॉग को चले जाते हैं और फिर ऐसा नहीं करते हैं लोग कि इन्हें हॉस्पिटल्स वगैरह में कहीं इनकी ट्रीटमेंट या फिर इनका इलाज करा दें। उन्हें उसी तरह सड़क में टक्कर मारने के बाद या चोट लगने के बाद इसी तरह से छोड़ देते हैं और फिर धीरे धीरे करके गाइस इनकी कोई ट्रीटमेंट नहीं करता है और जो स्ट्रीट डॉग्स होते हैं उनकी इसी तरह से डेथ हो जाती है। तो मेरा जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे ये कहना है कि जो भी आप गाय या किसी भी जानवर को इस इस तरह के हालात में देखते हैं तो आप उनको फर्स्ट एड दीजिए और हो सके तो नज़दीकी के वेट से उनका इलाज ज़रूर कराइए। तो इस तरह से आप एक बेज़ुबान पशु की, बेज़ुबान जानवर की हेल्प कर सकते हैं। तो चलिए अब इसके ट्रीटमेंट की और अब हम थोड़ा सा चलते हैं कि कौन-कौन से इंजेक्शन हमने दिए, कौन-कौन से इंजेक्शन दिए, कितनी मात्रा में दिए, आ, किस रूट के द्वारा लगाए, कितने दिनों तक हमने इसका ट्रीटमेंट किया। तो एक एक करके स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इसका इलाज बताता हूँ। तो गाइज़, जो हमने इसको फर्स्ट में इंजेक्शन दिया है, पहला जो इंजेक्शन दिया है वो एंटी पैरेटिक एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी कि फ्लूनिक्सिन मैग्लूमाइन जो इंजेक्शन आता है। सो गाइज़, इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर हमने एक एम एल के आसपास जो है इसको मैग्लू डाइन जो इंजेक्शन आता है वो हमने इसको दिया है, ठीक है। और इसके अलावा जो दूसरा इंजेक्शन हम यहाँ पे उपयोग में लाने वाले हैं वो है एविल इंजेक्शन, यानी कि जो एंटीहिस्टामिनिक आता है, एंटीहिस्टामाइन, ये इंजेक्शन दूसरा हमने इसमें डॉग में उपयोग में लाया है। और ये जो है हमने ये इसको हमने लगाया है एक एम एल, एक एम एल जो है मैंने इसको यहाँ पे ले लिया है। तो एक एम एल ये वाला इंजेक्शन यानी कि एविल इंजेक्शन भी एक एम एल दिया है और दूसरा जो फ्लूनिक्सिन मैग्लूमाइन वाला जो इंजेक्शन है वो भी मैंने यहाँ पर इसको एक एम एल दिया है। तो यहाँ पर जो है ये जो दो इंजेक्शन है, ये दोनों इंजेक्शन हमारे पास यहाँ पे तैयार हो गए हैं। तो अब क्या कर रहे हैं कि डॉग, कभी भी आप दोस्तों डॉग को कोई भी ट्रीटमेंट करते हैं तो डॉग को अच्छी तरह से रिस्ट्रेन कर लें, उसका मुंह बांध लें। तो ये जो आप देख रहे हैं स्वेलिंग देखने में काफ़ी कम लग रही है गाइज़, लेकिन बहुत ही है, बहुत ज़्यादा इसको ये दिक्कत थी, चलने फिरने में दिक्कत कर रहा था। तो इसीलिए फिर ये जो दो इंजेक्शन है ये हमने इसको दिए हैं यहाँ पे। तो पहला जो इंजेक्शन मैं इसको लगाने वाला हूँ वो है मैग्लूमाइन, जो कि एक एम एल लिया था, और ये हम यहाँ पर इसको दे रहे हैं इंट्रामस्कुलर रूट के द्वारा और डीप इंट्रामस्कुलर इसको हम दे रहे हैं। और ये जो दूसरा इंजेक्शन आप देख रहे हैं ये है एंटी हिस्टामिनिक एविल, इसको भी मैंने यहाँ पर इसी दूसरी जगह पे थोड़े से दूरी पे हमें देना है, एक ही जगह इकट्ठे नहीं देना है। वो भी मैंने इसको एक एम एल डीप इंट्रामस्कुलर दिया है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो ट्रीटमेंट है ये मैंने इसको लगातार तीन दिनों तक दिया था, यानी कि तीन दिन तक मैंने इसको एक एक एम एल मैग्लूमाइन और एंटीहिस्टामिनिक यानी कि जो एविल है वो हमने दिया था। और अब ये वीडियो में आप देख रहे हैं कि ये जो वीडियो है ये फिर मैंने चौथे दिन बनाया था। तो आप देख सकते हैं कि पूरा तीन दिन तक ट्रीटमेंट करने के बाद इसको काफ़ी ज़्यादा आराम हुआ है, खाने पीने में कोई प्रॉब्लम नहीं, चलने फिरने में किसी तरह की जो भी इसकी स्वेलिंग थी वो ठीक हो गई है। तो इस तरह से आप एक बेज़ुबान की मदद करें, हेल्प करें, और इस तरह से फील्ड में भी कभी आपको केस आता है तो आप इजीली मदद कर सकते हैं, फील्ड में केस को हैंडल कर सकते हैं।